ओम शांति। पिछली कड़ी में हम सुन रहे थे दादी गुलजार जी के अव्यक्त ब्रह्मा के साक्षात्कार के अनुभव। अब आगे। इस प्रकार परिचय मिलने के बाद फिर तो प्रायः उनसे अव्यक्त मिलन होता रहा और वह अव्यक्त मूर्ति ईश्वरीय ज्ञान के कई गहन रहस्य स्पष्ट करते रहे। उन्होंने मुझे सूक्ष्म लोक का, अर्थात इस मनुष्य लोक के सूर्य और तारागण के भी पार जो लोक है, उसका भी साक्षात्कार कराया। मैंने दिव्य दृष्टि द्वारा ब्रह्मापुरी, विष्णुपुरी और शंकरपुरी को देखा। ब्रह्म तत्व का भी साक्षात्कार किया और उसमें ज्योति स्वरूप परमपिता परमात्मा शिव को भी देखा। उन्होंने मुझे कलयुगी सृष्टि के होने वाले महाविनाश का भी साक्षात्कार कराया और उसके बाद जो सतयुगी दैवी सृष्टि होगी, उसमें देवी देवताओं की वेशभूषा, साज सज्जा, वहाँ की बोली, भाषा, दिनचर्या, वहाँ के राज दरबार और महल, इनका भी साक्षात्कार कराया। केवल मुझे ही नहीं, बल्कि अन्य अनेक बहनों को भी ऐसे साक्षात्कार हुए। उन दिनों संदेश पुत्रियों द्वारा शिव परमात्मा ने एक नामावली भी दी, जिसमें हरेक यज्ञ वत्स को अब मरजीवा जन्म के बाद नया नाम दिया गया। इसके बाद हुए कुछ योग तपस्या और भट्टी के कार्यक्रम। तो दादी कहती हैं, कई बार ऐसा भी हुआ कि शिव बाबा ने संदेश पुत्रियों को विशेष प्रोग्राम दिए। उस प्रोग्राम के अनुसार वे सप्ताह भर या अधिक समय तक मौन धारण करती थीं। इसे मूवी अथवा अव्यक्त अवस्था भी कहा जाता था। इन दिनों वे केवल थोड़ा सा फलाहार ही करती थीं, बस उन्हें सारा दिन योग का ही अभ्यास करने का आदेश होता था। वे प्रातः बहुत जल्दी उठकर योग का अभ्यास प्रारंभ करती थीं और तब से लेकर दिन भर योग तपस्या में ही रहती थीं। प्रातः अमृत वेले जब परमपिता परमात्मा शिव परम धाम से आकर प्रजापिता ब्रह्मा के मुख द्वारा ईश्वरीय ज्ञान देते थे, जिसे यहाँ ज्ञान मुरली भी कहा जाता था, तब वे भी ज्ञान सुनती थीं और बस। दिन भर में नित्य कर्म आदि के अतिरिक्त अन्य किसी कर्म की और बुद्धि न लगाकर वे योग तपस्या में ही अचल रूप से रहती थीं।
इसे भट्ठी भी कहा जाता था, क्योंकि जैसे भट्ठी में प्रज्वलित अग्नि में मिट्टी के कच्चे बर्तनों को या ईंटों को पका दिया जाता है, अथवा जैसे सुनार भट्ठी में सोने को तपाकर उससे खाद निकालकर उसे शुद्ध करता है, अथवा जैसे लोहार भट्ठी में लोहे को खूब तपाकर फिर उसे कूट कर उसे कोई उपयोगी चीज़ बनाता है, वैसे ही वे भी योग अग्नि में निजात्मा को तपाकर उससे अशुद्ध संस्कारों की खाद निकालकर उसकी शुद्धि का पुरुषार्थ करती थी, अथवा वे भी परिपक्व आत्मिक स्थिति प्राप्त करने के लिए ये अभ्यास करती थीं, अथवा वे स्वयं को प्रभु की लगन रूपी अग्नि में तपाकर अपने तथा संसार के लिए उपयोगी अर्थात कल्याणकारी बनने के लिए ये साधना करती थी। इस अभ्यास से उन्हें देहभान से न्यारापन अनुभव होता था। वे स्वयं को वायु के समान हल्की अथवा फरिश्तों के समान दिव्य, अलौकिक, हर्षयुक्त, पवित्र, प्रकाशयुक्त एवं अव्यक्त महसूस करती थीं। इसे ही अव्यक्त स्थिति अथवा विदेह स्थिति का अनुभव कहा जाता था। परमपिता शिव द्वारा मिले प्रोग्राम के अनुसार इस प्रकार का अभ्यास करने के पश्चात वे ब्रह्मा बाबा के निर्देश के अनुसार अन्य यज्ञ वत्सों को भी योगाभ्यास कराती थी। अपने प्रभाव क्षेत्र में अर्थात अपने सामने बिठाकर, लक्ष्य समझाकर तथा योग विधि स्पष्ट करके उन्हें अपनी आत्मिक दृष्टि की सहायता देकर योगस्थ करती थी। फिर तो वो वत्स स्व स्वस्थानों पर जाकर भी इसका अभ्यास करते रहते। यज्ञ पिता इस सारे प्रोग्राम का निरीक्षण करते थे, इसके लिए आदेश निर्देश देते थे, उचित व्यवस्था भी कराते थे तथा कई बार वे स्वयं भी पधार कर योग का अभ्यास कराते थे और अपनी सर्वोत्तम अवस्था से उनको योगस्थ करने के लिए सहायता करते थे। इस प्रकार के कार्यक्रमों से भी यज्ञवत्सों की अवस्था में काफ़ी उन्नति हुई। उन्हें योग की टेव पड़ी अर्थात आदत पड़ी और आनंद मिला। आज के लिए बस इतना ही। अगली कड़ी तक विदेही बनने का अभ्यास पक्का करते रहें। ओम शांति।